बड़े काम की है ये पुदीने की पत्तियां ये हैं साथ अचूक फैदे जी हाँ दोस्तों पुदीना मुख्य अहार तो नहीं है लेकिन इसकी उपस्तिती से खाने का स्वाथ बढ़ जाता है आज हम बात करेंगे पुदीने की जिसके अवसतिय गुन जानकर आप भी उचल प आज हम जानेंगे पुदीने के बारे में पुदीने के लाब क्या है उसके बारे में तो चलिए स्टार्ट करते हैं वीडियो तो चलिए जानते हैं पुदीने का हमारे जिंदगी में क्या लाब है पुदीने में आवसतिय गुनों से भरपूर मातरा पाई जाती है पुदीन कर देती है पुदिना मुख अहार तो नहीं है लेकिन इसकी मौजदगी से खाने का स्वाथ बढ़ जाता है इसके अलावा पुदेनी की पत्ती और सद्धिये गुनों से भरपूर होती है हाजमे के लिए ये एक अचूक उपाई है इसके सेवन से पाचन के लिए भी अच्छी रहती है तो चलिए जानते हैं पुदेने के कुछ असद्धिये गुनों के बारे में जिहां दोस्तों अगर आपके मुँख में से बदभू आती है तो पुदेनी की कुछ पत्तियों को प्रती दिन चबा ले या तो पत्ति दिन इसके पानी से कुल्दा करने पर भी जुक उपचार है गर्मियों में लू से बचने के लिए भी पुदेने का इस्तमाल किया जाता है इसके रश को पी कर बाहर निकलने से धूप लगने का डर भी कम रहता है यदि आपको हैजा दस्त हो गया है तो भी पुदेने का इस्तमाल कर सकते हैं हैजा होने पर पुदेन प्याज और नीमू के रस को बरावर मात्रा में मिला कर पीने से हाइदा होता है यदि आपको उल्टी आए तो आप पुदिने का आधा कप रस पी ले जिससे उल्टी आना बंद हो जाएगा यदि आपके पेट में अचानक दर्द हो गया है तो भी आप पुदिने को जीरा, काली मिर्च और हिंग के साथ मिला कर खा सकते हैं इससे भी काफी अराम मिलता है यदि आपके चेहरे में जलन हो रही है तो आप उदेनी की ताजी पत्तियों को पीस कर चेहरे पर लगा लें जिससे चेहरे को ठंड़क मिलेगी तो ये थे कुछ उदेने के अचूख उपाई हो सकता है आपके लिए ये जानकारी फाइदेमंद हो तो आई होप कि ये वीडियो आप सब के लिए अच्छा लगा होगा यदि अच्छा लगा तो लाइक करें, कमेंट करें और शेयर कर दें और यदि चैनल में नए हैं तो सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबा दें जिससे आपको मिलती रहे हैं और नए वीडियो की नौटिफिकेशन सबसे पहले तो मिलते हैं अगले वीडियो में और एक नए जानकारी के साथ तब तक अपना ख्याल रखें, सबस्त रहें, मस्त रहें बाई बाई जय हिन जय भारत